हेलो दोस्तों, आज हम समझने वाले हैं उत्प्रेरक के सामान्य लक्षण। उत्प्रेरक का सबसे पहला सामान्य लक्षण, किसी रासायनिक अभिक्रिया में उत्प्रेरक पुनः प्राप्त हो जाता है। उत्प्रेरक की मात्रा और संगठन में कोई परिवर्तन नहीं होता। इसका क्या मतलब है? मान लेते हैं कि हमारे पास एक अभिकारक है और इस अभिकारक से हमें उत्पाद प्राप्त करना है और इस अभिक्रिया में एक उत्प्रेरक है। तो उत्प्रेरक क्या करता है? उत्प्रेरक सबसे पहले अभिकारक से जुड़कर एक संकुल यौगिक बनाता है। इसके बाद संकुल यौगिक उत्पाद में बदल जाता है और उत्प्रेरक प्राप्त हो जाता है। दोस्तों, यहाँ पर उत्प्रेरक रासायनिक अभिक्रिया में भाग लेता है, परंतु अभिक्रिया के अंत में हमें पुनः उत्प्रेरक प्राप्त हो जाता है। उत्प्रेरक जैसा मिलाते हैं वैसा ही प्राप्त हो जाता है। इस कारण हम कहते हैं कि उत्प्रेरक रासायनिक अभिक्रिया में भाग नहीं लेता है। उत्प्रेरक बहुत कम समय के लिए अभिकारक के साथ जुड़कर एक अस्थायी यौगिक बनाता है और यह यौगिक तुरंत उत्पाद में बदल जाता है और इसी के साथ पुनः उत्प्रेरक प्राप्त हो जाता है। इस बात को उदाहरण के द्वारा समझते हैं। हमारे सामने एक अभिक्रिया है, SO2 gas SO3 gas में परिवर्तित होती है। इस अभिक्रिया में NO gas उत्प्रेरक का कार्य करती है। सबसे पहले उत्प्रेरक NO इस ऑक्सीजन अभिकारक से जुड़कर एक संकुल यौगिक बनाता है और स्टेप नंबर टू में यह संकुल यौगिक इस SO2 के साथ क्रिया करता है और SO2 SO3 में बदल जाता है और इसके साथ हमें उत्प्रेरक प्राप्त हो जाता है। दोस्तों, उत्प्रेरक को हम जैसा मिलाते हैं उत्प्रेरक वैसा ही प्राप्त हो जाता है। यदि आप दोनों स्टेप को जोड़ते हो, अभिकारक में अभिकारक को जोड़ते हो और उत्पाद में उत्पाद को जोड़ते हो, तो NO से NO cancel हो जाता है और NO2 से NO2 cancel हो जाता है और हमें मुख्य अभिक्रिया प्राप्त होती है two S O two plus O two two S O three.
क्या आपको इस अभिक्रिया में एनओ गैस दिखाई देती है? इसका मतलब है कि एनओ गैस यहाँ पर उत्प्रेरक का कार्य करती है, रासायनिक अभिक्रिया में भाग नहीं लेती और अंत में एनओ गैस पुनः प्राप्त हो जाती। यदि इसकी मात्रा यहाँ पर 10 ग्राम है तो पुनः प्राप्त एनओ गैस की मात्रा भी 10 ग्राम होती, मतलब उत्प्रेरक की मात्रा में कोई परिवर्तन नहीं होता है। दोस्तों, नाइट्रोजन का परमाणु भार 14 होता है और ऑक्सीजन का परमाणु भार 16 होता है। इन दोनों का सरल अनुपात सात अनुपात आठ होता है और यह अनुपात पदार्थ का संगठन कहलाता है। और किसी भी रासायनिक अभिक्रिया में उत्प्रेरक के संगठन में कोई परिवर्तन नहीं होता है, मतलब जैसा उत्प्रेरक हम मिलाते हैं वह उत्प्रेरक वैसा ही प्राप्त हो जाता है। दोस्तों, उत्प्रेरक साम्यावस्था को प्रभावित नहीं करता, परंतु उत्प्रेरक की उपस्थिति में साम्यावस्था शीघ्र प्राप्त हो जाती। दोस्तों, यह एक उत्क्रमणीय अभिक्रिया है। वह अभिक्रिया जो दोनों दिशाओं में चलती है उत्क्रमणीय अभिक्रिया कहलाती है। मतलब यह अभिक्रिया अग्र और पश्च दोनों दिशाओं में चलती है। अभिकारक से उत्पाद प्राप्त होता है, अग्र अभिक्रिया, और उत्पाद से पुनः अभिकारक बनता है, पश्च अभिक्रिया। जब अभिक्रिया प्रारंभ होती है तो अग्र अभिक्रिया का वेग आरएफ अधिक होता है और पश्च अभिक्रिया का वेग आरबी कम होता है, परंतु समय के साथ साथ अग्र अभिक्रिया का वेग कम होने लगता है और पश्च अभिक्रिया का वेग बढ़ने लगता है और एक ऐसी अवस्था प्राप्त होती है जब अग्र अभिक्रिया और पश्च अभिक्रिया का वेग बराबर हो जाता है और उत्क्रमणीय अभिक्रिया की इसी अवस्था को साम्यावस्था कहा जाता है। मान लेते हैं कि जब अभिक्रिया प्रारंभ होती है तो अग्र अभिक्रिया का वेग 10 होता है और पश्च अभिक्रिया का वेग 6 होता है, परंतु जैसे जैसे समय गुजरता है अग्र अभिक्रिया का वेग कम होने लगता है और कम होकर मान लेते हैं 8 हो जाता है, तो पश्च अभिक्रिया का वेग बढ़ने लगता है और बढ़कर 8 हो जाता है।
जब अग्र और पश्च अभिक्रिया के वेग बराबर हो जाते हैं तो उत्क्रमणीय अभिक्रिया की इस अवस्था को साम्यावस्था कहा जाता है। परंतु जब हम इस अभिक्रिया में उत्प्रेरक मिलाते हैं तो उत्प्रेरक साम्यावस्था पर कोई प्रभाव नहीं डालता, क्योंकि उत्प्रेरक अग्र और पश्च दोनों अभिक्रियाओं के वेग को समान रूप से बढ़ाता है। अगर उत्प्रेरक अग्र अभिक्रिया के वेग में दो की वृद्धि करता है तो पश्च अभिक्रिया के वेग में भी दो की वृद्धि करेगा और उत्प्रेरक मिलाने के बाद भी अग्र और पश्च अभिक्रिया का वेग समान बना रहेगा, मतलब अभिक्रिया साम्यावस्था में बनी रहेगी। अभिक्रिया की साम्यावस्था पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। उत्प्रेरक अग्र अभिक्रिया और पश्च अभिक्रिया के वेग को समान रूप से बढ़ाता है, तो वेग बढ़ने से क्या होगा? साम्यावस्था जल्दी प्राप्त हो जाएगी। चलो इसे एक उदाहरण के द्वारा समझते हैं। यह आपका स्कूल है और यह आपका घर है, आपके पापा का घर है और यह आपके अंकल का घर है। पापा का घर और अंकल का घर, दोनों घर स्कूल से बराबर दूरी पर है। ये दोनों दूरियां बराबर है। आपको स्कूल जाना है और आप पैदल जाते हो, तो पापा के घर से स्कूल तक पहुंचने में मान लेते हैं आपको दस मिनट लगते हैं, और यदि आप अंकल के घर से स्कूल तक जाते हो तब भी आपको दस मिनट लगेंगे। आप पापा के घर से या अंकल के घर से स्कूल तक जाते हो, पैदल चल कर जाते हो और दूरियां बराबर है, तो आपको समय भी बराबर लगेगा। अब आपके पापा ने आपको बाइक दिला दी। दोस्तों, बाइक यहाँ पर उत्प्रेरक की तरह है। अब आप बाइक से स्कूल जाते हो तो आपको स्कूल पहुंचने में समय कम लगेगा। बाइक का उपयोग करके पापा के घर से स्कूल तक जाने में आपको दो मिनट लगते हैं। यहाँ से यहाँ तक जाने में आपको दो मिनट लगते हैं। और इसी बाइक से अंकल के घर से आप स्कूल तक जाते हो तो यहाँ भी आपको दो मिनट का समय लगेगा।
पापा का घर हो या अंकल का घर, आप स्कूल तक जाते हो, पैदल जाते हो तो 10 मिनट का टाइम, और बाइक से जाते हो तो 2 मिनट का समय लगता है। क्या यहाँ पर स्कूल की स्थिति में कोई परिवर्तन हुआ? आपके बाइक लेने से क्या स्कूल खिसक जाता है? स्कूल जहाँ था वहीं पर है, बस अंतर केवल इतना है कि यदि आप पैदल जाते हो तो 10 मिनट का समय लगता है और स्कूल पहुंचते हो, और बाइक से जाते हो तो आप तुरंत स्कूल पहुंच जाते हो। चाहे आप अपने घर से जाओ या अंकल के घर से, आप तुरंत स्कूल पहुंच जाते हो। स्कूल यहाँ पर साम्यावस्था है, बाइक यहाँ पर उत्प्रेरक है। बाइक का उपयोग करने पर हम स्कूल तुरंत पहुंच जाते हैं, मतलब उत्प्रेरक का उपयोग करने पर साम्यावस्था शीघ्र प्राप्त हो जाती। स्कूल यहाँ से खिसकता नहीं, ना तो इधर शिफ्ट होता है और ना इधर शिफ्ट होता है। मतलब उत्प्रेरक साम्यावस्था पर कोई प्रभाव नहीं डालता है, उत्प्रेरक साम्यावस्था को शिफ्ट नहीं करता है। हाँ, उत्प्रेरक की उपस्थिति में साम्यावस्था शीघ्र प्राप्त हो जाती। दोस्तों, उत्प्रेरक अल्प मात्रा में अभिक्रिया के वेग में परिवर्तन कर देता है, मतलब चुटकी भर उत्प्रेरक भी अभिक्रिया के वेग में बहुत बड़ा परिवर्तन कर देता है। इसका सबसे अच्छा उदाहरण हमारे पेट में। दोस्तों, हम जो भोजन खाते हैं वह भोजन हमारे पेट के अंदर आमाशय में जाता है। आमाशय की दीवार में जठर ग्रंथियां होती हैं और इन ग्रंथियों से जठर रस निकलता है। इस रस में जैव उत्प्रेरक होते हैं। जैव उत्प्रेरक को एंजाइम भी कहा जाता है और ये एंजाइम बहुत कम मात्रा में होते हैं और हमारे पेट में उपस्थित भोजन का पाचन कर देते हैं। ये एंजाइम 2 से 3 घंटे में संपूर्ण भोजन का पाचन कर देते हैं। यदि हमारे पेट में एंजाइम ना हो तो क्या होगा? भोजन को पचने में 30 साल लग जाएंगे। एंजाइम बहुत कम मात्रा में होते हुए भी पाचन की क्रिया को इतना तेज कर देते हैं कि पाचन 2 से 3 घंटे में पूरा हो जाता है। तो अभिक्रिया के वेग में परिवर्तन करने के लिए उत्प्रेरक की अधिक मात्रा की कोई आवश्यकता नहीं। बहुत कम मात्रा में भी उत्प्रेरक अभिक्रिया के वेग में बड़ा परिवर्तन कर सकते हैं।
दोस्तों, यह हाइड्रोजन परऑक्साइड के अपघटन की अभिक्रिया। प्लेटिनम उत्प्रेरक की उपस्थिति में इस अभिक्रिया का वेग बढ़ जाता है और यहाँ पर इस उत्प्रेरक की मात्रा बहुत कम होती है, दस की घात माइनस आठ मोल प्रति डेसीमीटर क्यूब। उत्प्रेरक की यह मात्रा बहुत कम है। तो आपको समझ में आ गया होगा कि उत्प्रेरक अल्प मात्रा में अभिक्रिया के वेग में परिवर्तन कर देता है। उत्प्रेरक सक्रियण ऊर्जा को कम करके अभिक्रिया को नया पथ प्रदान करता है। यह आपका घर है और आपको स्कूल जाना है। घर से स्कूल जाने के लिए यहाँ पर कोई सीधा रास्ता नहीं, इस रास्ते से होकर आपको स्कूल जाना पड़ता है। मान लो इस रास्ते से जाने पर छिहत्तर किलो जूल ऊर्जा खर्च होती, परंतु यदि घर से स्कूल के बीच में यहाँ पर एक सीधा रास्ता बना दिया जाता है, एक नया पथ बना दिया जाता है, तो आपको स्कूल पहुँचने में कम समय लगेगा और इस रास्ते से जाने पर खर्च होने वाली ऊर्जा भी कम होगी। मान लेते हैं 50 किलो जूल ऊर्जा खर्च होती। तो दोस्तों, उत्प्रेरक क्या करता है? सक्रियण ऊर्जा को कम करके अभिक्रिया को एक आसान रास्ता प्रदान करता है। हाइड्रोजन परऑक्साइड के अपघटन की इस अभिक्रिया के लिए छिहत्तर किलो जूल प्रति मोल सक्रियण ऊर्जा की आवश्यकता होती। रासायनिक अभिक्रिया में अभिकारक के अणु आपस में टकराते हैं और इस टक्कर में पुराने बंध टूटते हैं और नए बंधों का निर्माण होता है। फलस्वरूप उत्पाद प्राप्त होता है। परंतु अभिकारक के अणु आपस में कब टकराते हैं? जब इन अणुओं के पास आपस में टकराने के लिए पर्याप्त ऊर्जा होती है, तो ये अणु आपस में टकरा कर उत्पाद बनाते हैं। किसी रासायनिक अभिक्रिया के लिए कम से कम ऊर्जा की आवश्यकता होती है, मतलब न्यूनतम ऊर्जा की आवश्यकता होती है, और इस ऊर्जा से अभिकारक के अणु आपस में टक्कर करते हैं और यह ऊर्जा सक्रियण ऊर्जा कहलाती। इस अभिक्रिया के लिए छिहत्तर किलो जूल प्रति मोल सक्रियण ऊर्जा की आवश्यकता होती। यदि हम किसी रासायनिक अभिक्रिया के लिए समय और ऊर्जा के बीच ग्राफ बनाते हैं तो इस प्रकार का ग्राफ प्राप्त होता है।
अभिकारक के अणुओं के पास स्वयं की कुछ न कुछ ऊर्जा पहले से होती और मान लेते हैं अभिकारक के अणुओं के पास यहाँ से यहाँ तक इतनी ऊर्जा पहले से, और अभिकारक है हाइड्रोजन परऑक्साइड। अब इस हाइड्रोजन परऑक्साइड को हम ऊर्जा देते हैं, मतलब गर्म करते हैं, तो इसकी ऊर्जा बढ़ती है और यहाँ पहुँचने पर अभिकारक के अणु सक्रिय हो जाते हैं और आपस में टकराते हैं। तो यहाँ से यहाँ तक यह जो ऊर्जा का अवरोध है, इस ऊर्जा के अवरोध को पार करने के बाद अभिकारक के अणु आपस में टकरा कर अभिक्रिया करते हैं। इसे सक्रियण ऊर्जा कहा जाता है। और हाइड्रोजन पेरोक्साइड के अपघटन के लिए आवश्यक ऊर्जा मतलब सक्रियण ऊर्जा छिहत्तर किलो जूल प्रति मोल होती है और यहाँ पर हमें उत्पाद प्राप्त होता है। अभिकारक, उत्पाद, और यहाँ पर अभिकारक के अणु आपस में टकराते हैं, पुराने बंध टूटते हैं और नए बंधों का निर्माण होता है। उत्प्रेरक क्या करता है? इस ग्राफ को छोटा कर देता है, मतलब उत्प्रेरक अभिकारक के अणुओं की सक्रियण ऊर्जा को कम कर देता है और अभिक्रिया को एक नया आसान रास्ता प्रदान करता है। हाइड्रोजन पेरोक्साइड के लिए पहले सक्रियण ऊर्जा छिहत्तर किलो जूल प्रति मोल थी और उत्प्रेरक की उपस्थिति में यह ऊर्जा सत्तावन किलो जूल प्रति मोल हो जाती। सक्रियण ऊर्जा का मान कम होने से अभिकारक के अधिक से अधिक अणु तुरंत सक्रिय हो जाते हैं और आपस में टकरा कर तुरंत उत्पाद में परिवर्तित हो जाते हैं। तो दोस्तों, हाइड्रोजन पेरोक्साइड के अपघटन के लिए बिना उत्प्रेरक की उपस्थिति में छिहत्तर किलो जूल प्रति मोल ऊर्जा की आवश्यकता होती है। और यदि हम इस अभिक्रिया में बाहर से आयोडाइड आयन उत्प्रेरक के रूप में मिलाते हैं तो सक्रियण ऊर्जा कम हो जाती है और यह होती है सत्तावन किलो जूल प्रति मोल, जिससे इस अभिक्रिया का वेग बढ़ जाता है। दोस्तों, उत्प्रेरक अभिकारक और उत्पाद की ऊर्जा में कोई परिवर्तन नहीं करता। अभिकारक हो या उत्पाद हो, इनके पास स्वयं की कुछ न कुछ ऊर्जा होती है। इस ऊर्जा पर उत्प्रेरक का कोई प्रभाव नहीं पड़ता। मान लेते हैं इस अभिकारक की ऊर्जा 50 किलो जूल है और इस उत्पाद की ऊर्जा 40 किलो जूल है। और मान लेते हैं कि जब अभिकारक के अणुओं के पास कम से कम 80 किलो जूल ऊर्जा होती है तो ये अणु सक्रिय हो जाते हैं और आपस में टकराकर उत्पाद में परिवर्तित हो जाते हैं। अभिकारक की स्वयं की ऊर्जा 50 है और ये अणु कब टकराते हैं? जब इनकी ऊर्जा 80 होती है। तो इन दोनों का अंतर 30 किलो जूल सक्रियण ऊर्जा होगी। उत्प्रेरक इस ऊर्जा को कम करता है, परंतु अभिकारक और उत्पाद की स्वयं की ऊर्जा में कोई परिवर्तन नहीं करता है। दोस्तों, यह महत्वपूर्ण बात है, उत्प्रेरक अभिक्रिया को प्रारंभ नहीं करते, केवल अभिक्रिया के वेग में परिवर्तन करते हैं। दोस्तों, उत्प्रेरक की अनुपस्थिति में भी अभिक्रिया प्रारंभ हो सकती है, शुरू हो सकती है। उत्प्रेरक केवल वेग को बढ़ाता है या कम करता है। नाइट्रोजन हाइड्रोजन गैस से अभिक्रिया कर अमोनिया गैस बनाता है। उत्प्रेरक की अनुपस्थिति में यह अभिक्रिया प्रारंभ हो जाती है। अंतर केवल इतना है कि उत्प्रेरक की अनुपस्थिति में इसका वेग कम होता है या धीमी गति से होती है और उत्प्रेरक की उपस्थिति में इसका वेग बढ़ जाता है। दोस्तों, अपवाद हर जगह होते हैं, तो यहाँ भी अपवाद है। हाइड्रोजन गैस और ऑक्सीजन गैस, इनके बीच 25 डिग्री सेल्सियस ताप पर, मतलब कमरे के ताप पर, इनके बीच में कोई अभिक्रिया नहीं होती। परंतु यदि इन गैसों के मिश्रण में बाहर से हम प्लेटिनम तार को डाल देते हैं तो हाइड्रोजन और ऑक्सीजन गैस के बीच अभिक्रिया प्रारंभ हो जाती है और अभिक्रिया इतनी तेज गति से होती है कि धमाका हो जाता है, विस्फोट हो जाता है। दोस्तों, उत्प्रेरक की क्रिया विशिष्ट होती है। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब है कि भिन्न-भिन्न अभिक्रियाओं के लिए भिन्न-भिन्न उत्प्रेरक होते हैं। एक विशेष अभिक्रिया के लिए एक विशेष उत्प्रेरक होता है और यह उत्प्रेरक किसी दूसरी अभिक्रिया के वेग पर कोई प्रभाव नहीं डालता है। आयरन, आयरन उत्प्रेरक इस अभिक्रिया के वेग को बढ़ाता है और एल्यूमिनियम ऑक्साइड इस अभिक्रिया पर काम करता है। यह अभिक्रिया ताला है तो यह उत्प्रेरक इस अभिक्रिया की चाबी। और यदि आप उत्प्रेरक को चेंज कर देते हो, तो क्या ताला खुल जाएगा? इन अभिक्रियाओं के वेग पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। जैसे एक विशेष ताले के लिए एक विशेष चाबी की आवश्यकता होती है, तो उत्प्रेरक की क्रिया विशिष्ट होती है।